बात करें अगर edible oil pack की तो देख रहे हैं कि जो mustard seed का अक्टूबर वायदा है वो फ्लैट 8400 की उपपर है 83-98 पर भी कारोबा करता हूँ नजर आया था और देख रहे हैं कि refined soybean के अंदर भी कुछ ज़्यादा खास levels देखने को नहीं मिल रहे हैं सोयवीन पच्पंच सो के घरों में आ चुकी है अब क्या लगता है आज हफते का आखरी कारोबारी दिन गिरावत वाला हो सकता है आज सभी एग्री कोमोडिटीज में गिरावत है तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में यह गिरावत बढ़ सकती है सोयवीन के अंदर गिरावत जो है वो देखने को मिल सकती है और सोयवीन नीचे में चोपवन सो तक लोड़ा सकता है तो आठ गार के आसपास एक बास सपोर्ट ले सकता है तो यानि इस हफ्ते गिरावत है और नेक्स्ट वीक भी गिरावत वाला रह सकता है सरसों को छोड़ दें तो मुझे लगते कि बाकी तेलों में गिरावत बनी रह सकती है